हेलो एवरीवन, मैं आपके अपने प्यारे यूट्यूब चैनल JAC GUIDE में तहे दिल से स्वागत करता हूं। मैं आप लोगों को इस वीडियो में class 8 के मैथमेटिक्स का चैप्टर नंबर 4 घातांक और घात के जितने objective question answer बनाए जा सकते हैं उन सारे क्वेश्चन को आप लोगों को इस वीडियो में बनाने के लिए सिखाऊंगा। अगर आप लोग वीडियो को ध्यानपूर्वक से देखते हैं तो सारे qustion answer को आप लोग चुटकियों में बनाने के लिए सीख जाइएगा। मैं आप लोग को बहुत ही शॉर्ट तरीका से सारे qustion answer को अच्छी पूर्वक बनाने के लिए सिखाऊंगा, तो जरूर आप लोग वीडियो को ध्यानपूर्वक से देखेंगे और सारे qustion answer को आप लोग अच्छी पूर्वक बनाने के लिए सीखेंगे। देखिए, सबसे पहले आप लोगों को इन सारे बातों को ध्यान रखना है। स्मरणीय तथ्य के जो भी आप लोगों को 7-8 फॉर्मूले दिए गए हैं, इन सारे फॉर्मूला को आप लोग को जरूर ध्यानपूर्वक से रखना है, क्योंकि यही सारे फॉर्मूले जो हैं इस चैप्टर में आप लोगों को काम देंगे और सारे qustion answer को आप लोगों को बनाने में आसानी तरीका से मदद करेंगे। ठीक है, देखिए पहला नंबर चीज़ आप लोग को क्या याद रखना है कि अगर बेस ए हो, यानी ए का पावर एम गुने का ए का पावर एन, दोनों का देख रहे हैं यहाँ पर बेस दोनों का सेम हो और पावर अलग अलग हो, तो इन दोनों का बेस तो सेम रह जाएगा लेकिन दोनों का पावर जुड़ जाएगा। ठीक है, इस पहला कॉन्सेप्ट को आप लोग को जरूर ध्यान में रखना है। दूसरा कॉन्सेप्ट देखिए आप लोगों को क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, देखिए यहाँ पर प्लस के जैसा दिख रहा है लेकिन प्लस नहीं है, बल्कि ए का पावर एम भागा में ए का पावर एन लिखा हुआ है, यानी दोनों का बेस सेम हो लेकिन भागा में हो और इनकी पावर अगर अलग अलग हो तो जब इन्हें बनाया जाता है तो बेस तो सेम रह जाएगा लेकिन दोनों की जो पावर है वह माइनस हो जाएंगी। ठीक है, तीसरा नंबर कॉन्सेप्ट आप लोग को ध्यान रखना है कि ए का पावर एम का पूरा का पावर अगर एन रहेगा तो इन दोनों की पावर क्या हो जाएंगे, आपस में गुना हो जाएगा। ठीक है, चौथा नंबर कॉन्सेप्ट ध्यान रखना है कि ए का पावर एम गुना बी का पावर एम, यानी बेस अलग अलग हो लेकिन पावर दोनों का सेम हो तो बेस गुना हो जाएगा और पावर दोनों का सेम ही रह जाएगा। ठीक है, पांचवा नंबर कॉन्सेप्ट आप लोग को ध्यान रखना है कि ए का पावर एम बटे बी का पावर एम, देख रहे हैं यहाँ पर दोनों का बेस अलग अलग हो लेकिन पावर दोनों का सेम हो तो पूरा देख रहे हैं कि ए बटे का बी हो जाएगा लेकिन बेस जो पावर होगा उसका एम रह जाएगा। सिक्स देखिए क्या लिखा, ए का पावर माइनस एम बराबर तो ए का बटे का ए का पावर एम रह जाएगा। ठीक है, माइनस में है तो जब इसे बटे कर दीजिएगा एक का तो ये प्लस में हो जाएगा। और किसी भी संख्या का पावर अगर आपको जीरो देखने को मिले तो उसका आंसर आप लोग को एक देना है। अगर मान के चलिए मैं यहाँ पर 100 का पावर अगर जीरो लिख दूं तो इसका मान भी आप लोगों का एक हो जाएगा। ठीक है, इन सारे बातों का आप लोग जरूर अच्छी पूर्वक ध्यान रखेंगे कि यहीं से आपके सारे सवाल अच्छी पूर्वक से बनाने के लिए सीखोगे। ठीक है, पहला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है आप लोगों का कि माइनस सात का पावर माइनस पाँच दिया हुआ है तो माइनस पाँच क्या कहलाता है, तो माइनस पाँच घातांक कहलाता है। क्वेश्चन नंबर 2 देखिए क्या लिखा हुआ है, 10 का पावर 3 का सही मान होगा, तो 10 का पावर 3 का सही मान होगा। तो ध्यान दीजिए जब भी आप लोग को इस तरह से देखने को मिले, 3 मिले 4 मिले, 3 दिया हुआ तो 10 को आप 3 बार गुना कर दीजिए, 4 आता तो 10 को आप 4 बार गुना कर दीजिए, तो गुना कीजिएगा तो 1000 हो जाएगा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर 3 आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए क्या लिखा हुआ है, 5 का पावर 3 का सही मान होगा, यानी 5 का पावर 3 दिया हुआ तो 5 को आप 3 बार गुना कीजिए इस तरह से लिख करके। ठीक है, तो पाँच पचे पच्चीस, पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस, तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर फोर देखिए क्या लिखा हुआ है कि पाँच का पावर माइनस तीन दिया हुआ है का सही मान होगा। तो आप लोग ध्यान दिए होंगे कि ए का पावर अगर एम हो तो उसे क्या करना है कि एक देना है बटे में ए का पावर एम कर देना, यानी माइनस वाला जब बटे में करेंगे तो ये प्लस में हो जाएगा। तो उसी प्रकार से जब माइनस तीन यहाँ पर दिया हुआ है तो इसे जब लिखेंगे तो ये प्लस का तीन हो जाएगा और यहाँ पर पाँच को आप तीन बार गुना करेंगे तो हो जाएगा एक बटे एक सौ पच्चीस, ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए क्या लिखा हुआ है कि दस चौबीस इनमें से किसके बराबर है, तो दस चौबीस इनमें से ए नंबर ऑप्शन के बराबर है, दो का पावर दस। आप ध्यान देंगे यहाँ पर अच्छी पूर्वक से, देखिए जब आप दस चौबीस को आप अभाज्य गुणनखंड से भाग लगाइएगा, देखिए दो पचे फिर दो एकम दो दूना चार, फिर दो से दीजिएगा तो दो दूना दो पचे दो छक बारह, फिर से दो से दीजिएगा तो दो एकम दो दूना दो अठी सोलह, दो से दीजिएगा तो दो छक दो चौके, फिर दो से दीजिएगा तो दो तिया दो दूने, ठीक है। आप यहाँ पर इसे ध्यान दीजिएगा, फिर दो से दीजिएगा तो सोलह आ जाएगा, फिर दो से दीजिएगा तो आठ आ जाएगा, और दो से दीजिएगा तो चार, फिर दो से दीजिएगा तो दो आ जाएगा, अब लास्ट में दो से दीजिएगा तो यहाँ पर एक आ जाएगा। तो आप गिनेंगे तो देखिएगा दो जो होगा दस बार होगा, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, यानी इसे दो गुने दो गुने दो गुने दो इस तरह से दस बार लिखिएगा तो दो का पावर दस आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर दस बार लिखिएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, तो दो को जब आप दस बार लिखेंगे तो दो का पावर दस हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए क्या लिखा हुआ है कि ए बराबर माइनस वन और बी बराबर टू है तो ए का पावर बी गुने बी का पावर ए का मान सही बताइए। तो आपको यहाँ पर बैठा देना है, ठीक है। यानी ए के जगह पर आपको माइनस वन बैठाना है तो यहाँ पर बैठा दीजिए माइनस का वन, बी के पावर में दो, तो दो गुना यहाँ देना है, ठीक है। आपका क्या है, बी के बराबर दो दिखा हुआ है और ए का पावर माइनस का वन, तो देखिए माइनस वन को आप माइनस वन माइनस वन दो बार गुना करेंगे तो माइनस माइनस प्लस का वन हो जाएगा, तो यहाँ पर प्लस का वन हो जाएगा, गुना का साइन। अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ माइनस दो का पावर माइनस वन, तो इसे आप प्लस में करने के लिए एक बटे का दो होगा तो गुना एक बटे का दो हो जाएगा। तो जब आप देखिएगा भिन्न का गुना में ऊपर वाला ऊपर से नीचे वाला नीचे से, तो एक बटे का दो, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। अगर आप लोग अभी तक वीडियो देख रहे हैं और पसंद आ रहा है वीडियो आप लोगों को तो ज़रूर आप लोग वीडियो को लाइक कर देंगे, साथ ही साथ आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और जो भी आप लोगों को ज़रूरत होगा उसको ज़रूर कमेंट कीजिए, आप लोगों को पूरा करने की पूरा कोशिश किया जाएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए क्या लिखा हुआ है, एक्स का पावर जीरो का मान होगा, तो एक्स के पावर जीरो का मान वन हो जाएगा। मैंने बताया था आप लोग को सेवन नंबर कॉन्सेप्ट कि किसी की पावर अगर जीरो हो तो उसका मान एक हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट देखिए क्या लिखा हुआ है, ए का पावर जीरो का सही मान क्या होगा, तो एक हो जाएगा। उसी प्रकार से देखिए यहाँ पर लिखा है दो को दो ए का पावर जीरो लिखा हुआ है तो इसका भी मान एक हो जाएगा। तेरह का पावर जीरो लिखा हुआ है तो इसका भी मान एक हो जाएगा। सौ का पावर जीरो लिखा है तो इसका भी मान एक हो जाएगा। नौ सौ निन्यानवे का पावर जीरो दिया है तो इसका भी मान एक हो जाएगा, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर देखिए थर्टीन क्या लिखा हुआ है, तीन का पावर चार का अंकित मान होगा, तो इसका अंकित मान क्या हुआ, तीन का पावर चार लिखा हुआ है, तो तीन को आपको यहाँ पर पहले गुना में चार बार लिखिए और इसका गुना कर दीजिए। देखिए नौ नौ में का तीन तीन नौ, तीन तीन नौ, तो यानी यहाँ पर नौ नौ आ गया, तो नौ नौ में इक्यासी, तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए क्या लिखा हुआ है कि माइनस सात का पावर तीन लिखा हुआ है, तो सही मान, तो माइनस सात का पावर तीन लिखा हुआ है, तो माइनस सात को आप तीन बार गुना कर दीजिए, ठीक है। देखिए माइनस माइनस प्लस यहाँ उनचास हो जाएगा, गुने में माइनस का सात, तो minus plus plus minus minus हो जाएगा, और जब इसे गुना कीजिएगा तो तीन सौ सैंतालीस हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो गया। क्वेश्चन नंबर आप देखिए क्या लिखा हुआ है फिफ्टीन, कि एक बटे तीन का पावर माइनस का तीन लिखा हुआ है। देखिए एक बटे माइनस तीन का पावर माइनस का तीन लिखा हुआ है। एक फॉर्मूला आप लोग को ध्यान होगा कि ए का, इधर मैं लिख देता हूँ कि ए का पावर माइनस एम लिखा हुआ हो तो क्या होता है कि एक बटे यहाँ पर ये प्लस में हो जाता है, ठीक है। तो आप देखिए ऑलरेडी यहाँ पर पहले माइनस में है, इसे जब ऊपर लेके जाएंगे तो क्या हो जाएगा, ये प्लस में हो जाएगा, तो यानी इसका पावर तीन का पावर प्लस में तीन हो जाएगा, ठीक है। तो आप तीन को तीन बार गुना कीजिएगा तो आपका क्या आ जाएगा सत्ताईस, तो ऑप्शन नंबर बी आप वन सॉरी ए आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखिए क्या लिखा हुआ आप लोग को कि ए का पा एक बटे तीन का होल का पावर माइनस चार लिखा हुआ है, ठीक है। तो आप देखिए इसका एक बटे तीन का पूरा का पावर माइनस चार लिखा है, तो आप इसको बदल दीजिए इस तरह से, तीन बटे का एक कर दीजिएगा और पावर चार रख दीजिएगा, तो जो माइनस था वो प्लस में बदल जाएगा, ठीक है। तो चार बार गुना कीजिएगा तो आपको इक्यासी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए सेवनटीन क्या लिखा हुआ है कि एक्स का पावर एम गुने एक्स का पावर एन, तो जब दोनों का बेस सेम हो तो उसका पावर जुड़ जाएगा, तो यहाँ पर एम प्लस का एन हो जाएगा, तो खाली जगह पर एम प्लस का एम, ठीक है। यहाँ पर एटीन देखिए क्या लिखा हुआ है कि एम बराबर अगर जीरो रख लेते हैं तो क्या हो जाएगा, देख ही लेते हैं हम लोग क्या होगा। तो ए का पावर एम भागा बी का पावर एम, तो यहाँ पर जीरो रख देना है, इसमें भी जीरो रख देना है, तो क्या आ जाएगा, किसी की पावर जीरो हो तो एक और किसी की पावर जीरो हो तो एक, तो यानी इसका आंसर एक हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखिए क्या लिखा हुआ है, यही सब क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कभी भी एग्जाम में पूछता है, जिससे नाइनटीन नंबर आप ध्यान रखिएगा, ट्वेंटी नंबर ज़्यादा फोकस कीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर देखिए आपका क्या लिखा हुआ है इसमें नाइनटीन में, ए का पावर माइनस वन और बी का पावर दो दिया हुआ है, तो बैठा दीजिए आपका क्या मान आ जाएगा, तो बैठा देते हैं यहाँ पर। तो यहाँ माइनस वन का पावर दो प्लस का में दो का पावर माइनस वन क्या हो जाएगा, इसको प्लस वन हो जाएगा। मैंने आपको इसके पिछले क्वेश्चन में आपको बता दिया था, बटे में इसका एक बटे का दो हो जाएगा, एलसीएम लीजिएगा तो क्या हो जाएगा माइनस का दो, यहाँ पर दो प्लस का वन यानी तीन बटे का दो किसमें है, तो ऑप्शन नंबर ए, तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। इसमें भागा बोला है आप लोगों को बनाने के लिए, तो इसको भी फोकस करेंगे आप लोग। यहाँ पर रखना है माइनस वन का पावर दो प्लस और दो का पावर माइनस का वन रखना है, तो यहाँ वन हो जाएगा प्लस एक बटे का दो ध्यान रखना है, भागा होगा शायद ये वाला, ऐसे भागा में होगा, ठीक है। तो बटे में वन यहाँ ध्यान दीजिए कि चौथा पद क्या होगा ऊपर हो जाएगा, तो दो बटे का एक यानी गुना करेंगे तो दो आ जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका सही। देखिए यहाँ पर भागा होगा, दिख नहीं रहा है सिर्फ, ठीक है, इस बात को आप लोग जरूर ध्यान दीजिएगा। आपका किताब होगा उसमें इसमें भागा लिखा होगा।
देख लीजिए ट्वेंटी वन क्या लिखा हुआ है, जीरो पॉइंट जीरो जीरो करके इस तरह से दिए तो इसका मानक रूप में बदलना है। सबसे पहले इसका पॉइंट हटा दीजिए। देखिए एक लिख दीजिएगा कितना जीरो है, एक दो तीन चार पाँच छः, तो छः यहाँ पर जीरो बैठा दीजिए, तीन चार पाँच छः। अब देख लेते हैं यहाँ पर क्या हो गया, एट्टी फाइव बटे का आपका यहाँ छः गो जीरो, दो तीन चार पाँच छः गो जीरो। अब यहाँ पर आपको पॉइंट लेकर के आना है तो एक जीरो और यहाँ पर बढ़ाना है, ठीक है। कितना जीरो हो जाएगा, सात को हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर सॉरी यहाँ पर एक कम जाएगा, यहाँ पर मैंने बढ़ा दिया, यहाँ पर कम जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर पॉइंट दे रहे हैं तो यहाँ पर एक कम हो जाएगा, यानी आठ पॉइंट पाँच गुने का दस का पावर माइनस का पाँच हो जाएगा। आप लोग ध्यान दीजिएगा, इसी प्रकार से सबका बनाना। इसमें भी मानक रूप बोल रहा है, डी नंबर आपका सही हो जाएगा। इसी तरह से कैलकुलेशन कर लीजिएगा। यहाँ पर देखिए इसको मैं समझा देता हूँ, एट बटे यहाँ पर देखिए गुने का दस का पावर माइनस तीन दिया हुआ था, तो जब इसे आप पॉजिटिव कीजिएगा तो क्या हो जाएगा, इसे नीचे लेकर के आना होगा तो दस का पावर तीन हो जाएगा, यहाँ पॉजिटिव होगा। जब पॉजिटिव होगा तो आठ क्या हो जाएगा, ये ध्यान नहीं रखेंगे, आठ बटे का दस जो है तीन बार हो जाएगा जीरो, क्या हो जाएगा zero point zero zero eight हो जाएगा, ठीक है। तीन अंक के बाद पॉइंट लग गया, ओके। इसी प्रकार से आप इसका भी निकाल दीजिएगा, इसका भी मानक रूप देखिए यहाँ पर आ जाएगा सेवन पॉइंट थ्री में। कभी भी देखिएगा एक अंक के बाद इसमें पॉइंट लगेगा, ओके। तो सेवन पॉइंट थ्री फाइव देखिए ऑलरेडी एक ही यहाँ पर दिख रहा है, और यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः सात गो, सात गो में से दो इधर हो गया तो पाँच ही बचेगा। इस बात को आप लोग जरूर ध्यान रखिएगा। इसका मानक रूप क्या हो जाएगा, तो तीन गो जीरो है तो एक गुने दस के पावर तीन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ये आपका सही हो जाएगा। अब देख लेते हैं यहाँ पर किसी की पावर जीरो तो एक, किसी के पावर एक तो जीरो तो दो हो जाएगा इसका आंसर। ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो गया। इसमें देखिए तीन गो है तो तीन इसका आंसर हो जाएगा। इसमें गुना में लिखा हुआ है तो एक गुने एक गुने एक तो क्या हो जाएगा, एक ही हो जाएगा। अब इसमें देख लीजिए क्या हो जाएगा ट्वेंटी नाइन में। अब देख लेते हैं यहाँ पर ट्वेंटी नाइन में क्या लिखा हुआ है, तो दो के पावर माइनस का वन का पूरा का पावर पाँच लिखा हुआ है तो बत्तीस। अब इसे यहाँ पर दो, आप जानते होंगे मैंने आप लोग को फॉर्मूला समझाया था कि ए के पावर एम का पूरा का पावर अगर एन हो तो क्या होगा, दोनों का पावर आपस में गुना हो जाता है पावर। यहाँ पर गुना होगा तो माइनस का पाँच हो जाएगा, बटे का बत्तीस हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, दो का एक, एक बटे दो के पावर पाँच हो जाएगा, गुने का बत्तीस हो जाएगा। और दो का पावर पाँच वाले दो को क्या करना है आपको, पाँच बार गुना करना है। तो जब पाँच बार गुना कीजिएगा तो बत्तीस हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर बत्तीस तो गुने एक से एक कट गया तो यहाँ पर एक आ जाएगा। ऑप्शन नंबर वन आपका सही हो जाएगा। यहाँ पर देखिए क्या होगा, दो गुने पाँच पच्चीस पच्चीस गुने यहाँ पर एक क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। सात के पावर जीरो यानी एक, तो पच्चीस दूनी पचास। ऑप्शन नंबर बी आपका सही। इसमें देखिए दस को जब आप जीरो से कीजिएगा तो जीरो और जीरो तो जीरो, तो कितना हो गया, जीरो जीरो तो जीरो हो गया।
इसमें क्या होगा, तो दो के पावर दो यानी चार गुने पाँच के पावर दो यानी पच्चीस, तो पच्चीस चौके सौ, तो सौ को आप बराबर है तो सौ को क्या लिख सकते हैं, तो दस के पावर दो भी लिख सकते हैं, इस तरह भी लिख सकते हैं, और पाँच दूने दस, <laughs> ये भी तीन में से सभी हो जाएगा। डी नंबर ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखिए क्या लिखा है, सात के पावर पाँच लिखा है का भागा में सात के पावर दो दिया हुआ, यानी सात के पावर पाँच तो सात के भागा में दो दिया हुआ है, तो सात को आप क्या कीजिए पाँच बार लिख दीजिए, ठीक है। सबसे आसान तरीका बता रहे हैं आप लोगों को, और सात को दो बार लिख दीजिए, तो काट दीजिए इसको दो बार, तो आप बचेगा देखिए सात जो है तीन बार बचा, इसको सात के पावर तीन आप लिख सकते हैं। ऑप्शन नंबर अब देखिए सी सही हो जाएगा, देखिए घट जाएगा तो क्या बचेगा, तीन ही बचेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर क्या लिखा हुआ है कि एक्स बराबर एक, तो एक्स का पावर जीरो क्या होगा। देखिए यहाँ पर एक्स बराबर एक लिखा है, तो एक के पावर जीरो दीजिएगा तो एक ही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन आपका सही होगा। एक्स पावर जीरो तो क्या होगा, देखिए तो यहाँ पर जीरो का पावर जीरो, देखिए ये अनडिटर्मिनेट नंबर है, अनफिनाइट नंबर है, इसे अपरिभाषित नंबर बोलते हैं, ठीक है। अपरिभाषित, परिभाषित नहीं तो इसे अपरिभाषित ही बोल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखिए आपका थोड़ा सा ट्रिकी है, समझिए कि दो के पावर एक्स प्लस थ्री दिया हुआ के बराबर वन दिया है, तो आखिरकार एक्स बराबर क्या होगा, यही आपको मान पूछा है। देखिए किसी की भी पावर जीरो होता है, इसी चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा। यहाँ पर मैंने दो लिख दिया, इसका मिस्टेक नहीं समझेंगे, यानी कोई भी संख्या रहेगा उसके पावर अगर जीरो कर देते हैं तो एक हो जाता है, तो इसी का पावर आपको जीरो करना है जिससे कि वो एक हो जाए। देखिए यहाँ लिखा है दो एक्स प्लस का तीन, तो यहाँ पर ऐसा क्या रखें जो ये जीरो हो जाए, तो आपको पता है जब ये प्लस में तीन है तो इसके मान को अगर हम माइनस का तीन ले लेते हैं एक्स का मान और प्लस का तीन कर देंगे तो यही हो जाएगा दो का पावर जीरो जो कि एक आ जाएगा, ठीक है। तो आपको फोकस करना है कि इसका माइनस का तीन रख रहे हैं तब उसका पावर जीरो आ रहा है और एक हो रहा है, नहीं एक बराबर एक हो रहा है। इसी प्रकार से आप देख सकते हैं थर्टी सेवन आपका दिया हुआ है, दो का पावर माइनस तीन दिया हुआ है, का पावर एक, तो आप यहाँ पर प्लस का तीन रखिएगा तभी ये माइनस में हो जाएगा, यानी क्या होगा ध्यान दीजिएगा, दो एक्स माइनस का तीन दिया हुआ है तो दो अगर तीन यहाँ पर प्लस वाला रखेंगे तो ये घट जाएगा, दो के पावर जीरो तो एक हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो गया। अगर वीडियो आप लोग यहाँ तक देखे, पसंद आया, नॉलेज आप लोग को मिला तो ज़रूर अपने दोस्तों में भी शेयर करोगे और साथ ही साथ वीडियो को लाइक करोगे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।